स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से एक नए ब्लोग में आज हम जहां विजिट किये हैं यहां हमारा बर्थ पैलेस था और बहुत अच्छा जगह है जहारखंड से अगर आप हैं तो यहां पर आ करके घुम सकते हैं देख सकते हैं यह जो न जा रहा है अभी मैं रे आप देख पा रहे होंगे यह सामने टनल है और इस टनल के अंदर अभी हम जाएंगे और आपको दिखाएंगे जो अंग्रेजों के जमाना में बनाया गया था यह टनल और अभी तक बिलकुल ही देखने में एकदम जैसे ऐसे लगता है जैसे मानो नए टेकनिक को भी फेल क पर और सब नजारा जो है यहां पर आप देख सकते हैं चारो तरफ का यह नजारा है और उधर भीम चुला है और साथी साथ सिचाय भाग का जो नहर निकला था बिहार के लिए वो भी है वो तो मैंने पिछले ब्लोग में देखा दिया है और देखिए यह जो रेल्वे लगा हुआ है सब लोग लगे हुए हैं यहां पर काम चल रहा है अभी दिखाते हैं हम जा रहे हैं वहां उस टनल के अंदर कोशिस करते हैं हलाकि हमारे जमाने में बाप दादा लोग यह कहा करते थे कि अंदर जाना खत्रों से खाली नहीं है चुकि जो अंदर है ना कई बार भूत वगेरा का या फिर कई सारे जानवर्स भी हो सकते हैं जो कफी ज़्यादा नुकसान पहुचाते हैं लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए जाएंगे और दिखाएंगे आपको यह जो डो टनल आपको नजर आ रहा है एक थर्ड टनल और बन रहा है पहाड को काट करके य यह जो टनल है वो कैसा दिखता है ठीक है अभी चलिए हम जब इस टनल के अंदर पहुच जाएंगे फिर हम आपको दिखाएंगे देखिए पहाड को काटा जा रहा है यहाँ पर इस तरीके से कौन सा टेकनिक लगाया है यहाँ पर बहुत सारे मसीने लगी हुई है और पहाड को यहाँ पर काटने का काम जोरो सोर से चल रहा है इधर देख सकते हैं सारे मसीन वगरा लगे हुए हैं और यह चारो तरफ का यह नजारा है अभी फ्रेंड्स हम जो टनल है अग्रेजों का जमाना का बना हुआ उस टनल के अंधर हम परवेश्ट करने जा रेहे हैं काफी डर लग रहा है लेकिन देखते हैं टनल जो है वो काफी पुराना लेकिन आज हम आप लोगों को दिखाएंगे यंज जो टनल है देख सकते हैं जहारखंड का सबसे लंबा टनल बस उमीद करते हैं कहीं से कोई गाड़ी वगएरा ना आए देख सकते हैं यह आप टनल टनल नंबर वन कुछ इस तरीके से और अंदर जाने का हिम्मत नहीं कर रहा है फ्रेंड्स समझ गये हैं काफी डर जैसा मसूस हो रहा है तो वह भी अंदर नहीं जाएंगे और पीछे आप देख सकते हैं पीछे हमारे भाई साहब आ रहे हैं तो वह आ जाते हैं तो फिर हिम्मत बना करके अंदर जाएंगे कि सो फ्रेंड्स देख सकते हैं यह टनल के अंदर एक वैक्ति जो है वो जा रहा है परवेश कर दिये हैं अभी हम लोग भी हिम्मत बनाएंगे और जाएंगे आगे देखते हैं बने रही हैं इस सुरंग में जो है कैसे पत्थरों की कारिगरी की गई है और कहीं सीमेंट वगरा वैसा कुछ नहीं दिख रहा है देखिए किस तरीके से बनाया गया है यहां पर आपको पत्थर को फेदी क्रीक से बिलकुल चिपका दिया गया है आप देख सकते हैं आईसा महसूस हो रह अब चलिए जड़ी अंदर नहीं तो गाड़ी वगरा आ जायेगा तो फिर देख सकते हैं कभी भी आ सकता है चला जाए चला जाए चलना होगा जल्दी चलना होगा चली फास्ट फास्ट चलिए चुकि गाड़ी जो है फ्रेंड्स हो कभी भी आ सकती है ठीक है न तो हम लोग थोड़ा सा जल्दी जल्दी यहाँ पर पार करेंगे चुकि यहाँ पर काफी अंधेरा है और अंदर काफी डर लगता है चलिए चलिए जल्दी जल्दी चलिए गाड़ी भी आ सकता है आगे से गारी आ गया तो भाई आप बचना मुस्किल है काफी दूर है आप देख सकते हैं अभी पस पहुंचने वाले हैं और अंदर आ जाने के पास बहुत डर लगता है इस राश्टे जवाप निकल जाएंगे इस राश्टे जवाप निकल जाएंगे अब जाकर के इस सुलंग से बाहर निकल गए हैं पीछे हमारे भाई साहब है अब देखिए आपका जो व्यू है वो कैसा नजर आ रहा होगा ठीक है यहां से आप देख सकते हैं अब इसके बाद लमसम दो किलो मीटर बाद सत्वहनी का रेलवे स्टेशन चीक है तो चलिए बने रहिए कंटिन्यू अभी कुछ इंट्रेस्टिंग है तो हम दिखाएंगे इस जंगली बैर है बच्पन में बहुत खाते थे जंगली बैर अभी बहुत कम पका है तेख सकते हैं अच्टा लग रहा है चलिए इधर दिखाने का काम आपको कर दिये अब आके दिखाएंगे के बीच बिल्कुल अभी हमने आपको अंग्रेजु वाला जो टनल था वो दिखाया और अब आपको दिखाएंगे जो इंडिया की गुवर्मेंट ने यानि भारत सरकार ने यह जो टनल बनाया है यह देख सकते हैं यह भारत द्वारा निर्मित टनल है चारो तरफ पहाडों से घिरा हुआ सामने आप देख पा रहे हैं यह जो गाम है इसका नाम सदवहनी है सदवहनी एस्टेशन भी है सदवहनी एस्टेशन का रेलवे एस्टेशन है इधर ठीक है और चली अब इसके अंदर हम परवेश करते हैं और दिखाते हैं उपर में उपर में एक मकान जैसा भी बना गया ह और उम्मीद है कि इसमें जो गाड़ी आता है वो सामने से आता है तो हम लोगों को ज्यादा दिकत नहीं होगा ठीक है बायर बगरा है जो कि बच्पन में हम आते थे तो बहुत बायर बगरा खाते थे इधर और दिखाते हैं आपको कि फिर्टेल का जो एंदर है अकशा हम लोग जो है गाडियों से जाते हैं ट्रेण से जब बैठे हुए होते हैं तो ट्रेंड से क्रोस करते हैं ठीक है लेकिन कभी इसमें पैदल चलके देखियेगा तो आवाज जो है वो बूरा गुंजता है हालो हालो हा भया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस भी कर दिजेगा इधर हमारा दिक्कत नहीं है चुकि इधर साइड में जो है काफी तो वगर सामने से गाड़ी आती है तो हम साइड में चले जाएंगे ठीक है चलिया अभी प्रेंट और बैक का दोनों तर्फ का दिखाते हैं यह देखिए किस तरीके से हम जा रहे हैं वगर हम इसमें तोड़ें तो देख सकते हैं आप किस तरीके से लाई और इधर जो है ना इधर देखिए एक रूम जैसा भी बना हुआ है अंदर में यहां में और दीन है लेकिन और आपको अंधेरा महसूस हो रहा होगा अंधेरा जैसा लग रहा होगा शलिए यह टनल हमने क्रोस लगभग लगभग कर दिया है थोड़ा सा और बचा हुआ है उस कि दम बचपन वाली याद आ जाती ऐसा लगता है जैसे हम बचपन में दूबारा से लोट चुके है चूकि बचपन में काभी बार हम आया करते थे कुछ टाइम अंदर से नहीं जाना भूत बगर होता है तो हम लोग उपर से जाते थे टनल के उपर से ठीक है अभी जो कि एक अंग्रेजों के द्वारा बना गया था और दूसरा भारत सरकार गोवर्मेंट के द्वारा बना गया था पर जो बैर है इस बैर को तोड़ते हैं तोड़ करके काट टेस्ट करते हैं कि इसका टेस्ट कैसा देखिए यह जो बैर है ना यह काफी मिठा है देखिए पहाडों से घिरा हुआ एकदम वह आए भी जो कि हमने आपको पिछले वीडियों में दिखाए था यह भी लोग आपको पसंद आया होगा लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बहुत बहुत धन्यवाद झाल